अस्सलाम वालेकुम। जब हमारी औलाद, हमारा कोई भी बच्चा हमसे कोई फरमाइश करता है, कोई चीज़ माँगता है, कुछ कहता है, तो हम उसे मोस्टली ये जवाब देते हैं कि इसकी तुम्हें क्या ज़रूरत, ये तो अमीरों के चोंचले हैं, फलां जगह पे क्यों खाना खाना है, उससे ज़्यादा अच्छा खाना तो घर पे पक जाता है, बाहर खाना खाने की क्या ज़रूरत है। मतलब हर चीज़ के बारे में हमारे पास जस्टिफिकेशन मौजूद है। वो जस्टिफिकेशन हम इसलिए देते हैं क्योंकि हम अपने कंफर्ट जोन को बिल्कुल किसी को इजाज़त नहीं दे देते कि वो उसे टच करे। हम अपने कंफर्ट जोन से निकलना नहीं चाहते। सच्चाई बताने में शर्म आती है। अपने आप को बहाने मत दो। इन बहानों से आप अपने आप को तो रोकते ही रोकते हो, आप अपनी औलाद को भी आगे बढ़ने से रोक देते हो, क्योंकि यही जस्टिफिकेशंस आप उनके माइंड में ट्रांसफर कर रहे हो। कल को अगर वो ये चाहेंगे कि वो आगे बढ़ सकें या कुछ कर सकें, तो वो यही कहेंगे, बस ये एक स्टेप हासिल कर लिया ना, बस इधर तक जिंदगी काफी है भाई, अब तो हमारी जिंदगी मजे में गुजर जाएगी, जरूरियात पूरी हो जाएँगी। मत करो, अपने साथ तो ज्यादती कर ही रहे हो, अपनी औलाद के साथ भी ज्यादती कर रहे हो। सच्चाई को एक्सेप्ट करो, सच्चाई को बच्चों को भी बताओ और मेहनत करो कि अगर आपका बच्चा कोई फरमाइश करता है तो ये सोचो कि उसे पूरा कैसे करना है। ये मत सोचो कि अब मैं इसे क्या बहाना बताऊँ, ओए होए इसने तो ये सवाल करके मुझे फंसा दिया। ना, ऐसे मत करो। उसे कहो कि हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, रास्ता ढूंढते हैं, मिलके कोशिश करते हैं। ये अप्रोच रखो, ये सोच रखो। अपना बहुत ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज।